Hello and welcome friends, Microsoft Word सीखने की सीखने की सीविज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ आपने ये तो सुना होगा कि Excel में Automated Fill हो जाता है क्या Microsoft Word में भी Automated Fill हो जाता है आज इसी की बात करने वाले हैं और आज आपको इसी के बारे में भी बता हूँगा मैं तो यहाँ पर देख सकते हैं Serial Number लिखा हुआ है और Name of Student लिखा हुआ है अब हमें क्या करना है हम चाहते हैं कि यहाँ पर Serial Number फिल हो जाए जैसे यहाँ पर 1 लिखा फिर नीचे आएंगे 2 लिखेंगे नीचे आएंगे 3 लिखेंगे नीचे आएंगे 4 लिखेंगे नीचे आएंगे 5 लिखेंगे नीचे आएंगे 6 लिखेंगे ऐसे करके हम लिख सकते हैं लेकिन हम चाहते हैं यह Automatically फिल हो जाए क्या कोई formula लगेगा क्या होगा चलिए आईए समझते हैं तो यहाँ पर कुछ नाम लिख लेता हूँ मैं जल्दी जल्दी राम लिख लिया यहाँ श्याम लिख देता हूँ यहाँ पर सचिन राजू कुछ नाम मैंने लिख लिए हैं अब यहाँ पर हमको वो टेक्निक सीखनी है जिसकी मदद से हम automated फिल कर सकते हैं अब यहाँ पर तो कुछ ही आपको insert करवा लिजी जितने चाहे उतने ठीक हैं यहाँ से इस तरह से कुछ यहाँ से यह हो गया आपका ठीक है यहाँ पर जाकर के यह right click किया हमने और भी insert करवा लेते हैं यहाँ से दिखिए तो यह देख सकते हैं अब यह इतने इस तरह से कुछ insert हो चुका है आप देख लिजी यह ठीक हैं कॉलम बन चुके हैं अब इसमें हमको fill करना है serial number तो यह तो एक दो करके करें और नहीं तो एक technique यूज़ कर लिजी यहाँ पर आप selection में ले लिजी इसको जिस तरह से हमने अभी लिया था बिल्कुल वैसे ही पूरा नहीं लेना आपको सिरियल नंबर वाला column selection में लेना है और यहाँ पर आपको home tab में दिखाई पड़ेगा numbering ठीक है तो यहाँ से numbering पर जाना है कौन वाले style की numbering चाहिए वो देख लिजिए उस style की numbering यहाँ पर आ जाएगी है कि आपको technique कैसी लगी thank you for watching this video